Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इस english story को ट्रांसलेट करूंगा। फ्रेंड्स, english रीड करने का यह सबसे आसान तरीका है जिसके माध्यम से आप English reading के साथ-साथ कई सारे वर्ड्स की मीनिंग को भी जानेंगे, जिससे आपकी वोकेबलरी इम्प्रूव होगी और साथ ही साथ आप अपनी English speaking को भी इम्प्रूव करेंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की moral story जिसका टाइटल है The Ant and The Dove. So friends, यहाँ पे फर्स्ट वाले टी एच ई को हम लोग दी पढ़ेंगे बिकॉज जब भी हमारा कोई वर्ड अगर वॉवेल साउंड से स्टार्ट होता है तो उसके पहले यूज़ किए गए टी एच ई को हम लोग दी प्रोनाउंस करते हैं। एंड जब भी हमारा कोई वर्ड कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट होता है तो हम उसके पहले जो भी टी एच ई आता है उसको हम लोग द प्रोनाउंस करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हो जाएगा The Ant and The Dove. It means friends चींटी और कबूतर। डव मीन्स होता है कबूतर। फ्रेंड्स, कबूतर को पिजन भी बोलते हैं बट उसको डव भी बोला जाता है, तो यहाँ पे डव ही बोला गया है इस स्टोरी में। सो फ्रेंड्स, आपका एक डाउट क्लियर हो गया कि टी एच ई को किस प्लेस पे हम लोग द वो पढ़ते हैं और किस प्लेस पे हम लोग उसको दी पढ़ते हैं। एक बार मैं आपको और एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जब भी हमारा वर्ड अगर वॉवेल साउंड से स्टार्ट होता है तो उसके पहले आए हुए टी एच ई को हम लोग दी पढ़ते हैं। एंड जब भी हमारा कोई वर्ड कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट होता है तो उसके पहले आए हुए टी एच ई को हम लोग द पढ़ते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हम अपनी स्टोरी जिसका पहला लाइन है on a hot day of summer. Of summer means होता है फ्रेंड्स गर्मी के। On a hot day means on यहाँ पे फ्रेंड्स मे के लिए यूज़ किया गया है, यानी गर्मी के एक गर्म दिन में। हॉट डे मीन्स गर्म दिन में। An ant was searching. Friends, यह स्टोरी आपकी पास्ट टेंस में रहेगी जिसमें आपके past indefinite tense, past continuous और कहीं-कहीं पर पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज़ किया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ये लाइन है इसकी एन आंट वॉज, यह पास्ट का कंटिन्यूअस टेंस है जिसमें आपके वाज और वर का यूज़ किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में और मेन वर्ब में आपके आईएनजी फॉर्म का यूज़ किया जाता है। तो इसका हो जाएगा friends an ant was searching for a some water. An ant मतलब एक चींटी, वॉज मतलब थी, सर्चिंग, सर्चिंग मतलब होता है फ्रेंड्स तलाश करना, तलाश कर रही थी फॉर सम वाटर, कुछ पानी की, सम मतलब कुछ पानी की। तो इसका हो जाएगा एक चींटी पानी की तलाश कर रही थी। आफ्टर वॉकिंग अराउंड, आफ्टर मतलब होता है फ्रेंड्स बाद, वॉकिंग मतलब घूमने, घूमना, अराउंड मतलब आसपास, फॉर सम टाइम, समटाइम्स मतलब कुछ देर, कुछ देर आसपास घूमने के बाद, आफ्टर मतलब बाद, आसपास घूमने के बाद, सी मिस वह came near the river, she means वह, केम मतलब आ गई। यह फ्रेंड्स आपका पास्ट का इनडेफिनिट टेंस है जिसमें आपके सेकंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है अफर्मेटिव में, और इंट्रोगेटिव एंड निगेटिव में हेल्पिंग वर्ब के रूप में डिड का यूज़ करते हैं और मेन वर्ब में आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ जाता है आपके निगेटिव और इंटरोगेटिव में, और आपके अफर्मेटिव में सिर्फ हम लोग सेकंड फॉर्म का यूज़ करते हैं, इसमें कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाते हैं अफर्मेटिव में। She came near the river, वह आ गई, नियर मतलब पास, द रिवर यानी नदी के, वह नदी के पास आ गई। टू ड्रिंक द वाटर, क्या करने के लिए, पानी को पीने के लिए, ड्रिंक मतलब पीना, पानी को पीने के लिए। She climbed up, she climbed up, climb मतलब होता है फ्रेंड चढ़ गई, अप ऑन अ स्मॉल यानी छोटे रॉक यानी चट्टान, वह एक छोटे से चट्टान पर क्लाइम्ड यानी चढ़ गई। While trying to drink water, किस चीज़ के लिए, ट्राइंग यानी प्रयास, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स पानी पीने के प्रयास में। शी स्लिप्ड, स्लिप्ड यानी फिसल गई, वह फिसल गई। एंड मिस और फेल, फेल यानी गिर गई, ये फ्रेंड फॉल का, अ, सेकंड फॉर्म है fell, fell into the river, और वह नदी में गिर गई। नेक्स्ट पैराग्राफ है, there was a dove, dove means कबूतर, देयर मीन्स वहाँ, वॉज मतलब था, डव मीन्स कबूतर, सिटिंग, सिटिंग मतलब बैठा, सिटिंग मीन्स बैठा था, ऑन अ ब्रांच, ब्रांच मतलब शाखा, ऑफ अ ट्री यानी पेड़ के शाखा पर, वहाँ पेड़ के शाखा पर एक डव यानी कबूतर, सिटिंग मीन्स बैठा था। हु, हु मतलब होता है फ्रेंड जिसने, सॉ यानी देखा, ये सी का सेकंड फॉर्म है, सॉ देखा, एन आंट मतलब एक चींटी, फॉलिंग, फॉलिंग यानी गिर, <clears throat> गिर गई, इनटू द रिवर, इसका हो जाएगा जिसने एक चींटी को नदी में गिरते हुए देखा। The dove quickly, dove means कबूतर, क्विकली मतलब शीघ्र ही या जल्दी से, प्लग्ड, प्लग्ड मीन्स होता है फ्रेंड्स तोड़ना, तोड़ना इट मीन्स जैसे भी हम किसी पेड़ से किसी पत्ते को या फ्लावर को, फूल को तोड़ते हैं तो उसे हम लोग वहाँ पे प्लग का यूज़ करते हैं। ये प्लग का सेकंड फॉर्म है प्लग्ड। उसने तुरंत ही या शीघ्र ही प्लग्ड यानी तोड़ा, अ लीफ, लीफ मीन्स होता है पत्ती, एंड मीन्स और, ड्रॉप्ड, ड्रॉप्ड यानी गिरा दिया, इट इनटू द रिवर, कहाँ पर, नदी में, नियर मतलब पास, द स्ट्रगलिंग, स्ट्रगलिंग मीन्स होता है फ्रेंड्स संघर्षतः मतलब संघर्षपूर्वक, आंट मीन्स चींटी। तो इसका हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स, कबूतर ने शीघ्र ही यानी क्विकली यानी शीघ्र ही एक पत्ते को अ लीफ यानी एक पत्ते को प्लग्ड यानी तोड़ा, और एंड मिस और ड्रॉप यानी गिरा दिया, कहाँ पे, संघर्षतः चींटी के पास, इनटू द रिवर यानी नदी में। उसने क्या किया, शीघ्रतः चींटी के पास नदी में उसे गिरा दिया। The ant moved towards, towards means होता है फ्रेंड्स की ओर, द लीफ चींटी क्या की, पत्ते की ओर बढ़ी, मूव्ड यानी बढ़ी की ओर, किसके ओर बढ़ी, लीफ यानी पत्ते की ओर बढ़ी, and climbed up on to it, और क्लाइम्ड मतलब चढ़ गई, कहाँ पर, उसके ऊपर, यानी उस पर क्या की वह चढ़ गई। नेक्स्ट लाइन है soon the leaf drifted to dry ground. It means friends, soon means होता है जल्द ही, द लीफ यानी जो पत्ता था, ड्रिफ्टेड, ड्रिफ्टेड मतलब चला गया या हो गया, टू ड्राई ग्राउंड यानी ड्राई यानी सूखे, ग्राउंड यानी ज़मीन पर। तो जल्द ही जो पत्ता था वह सूखी ज़मीन पर चला गया। एंड द आंट जम्प्ड, और आंट ने क्या किया, जम्प्ड यानी jumped, and the ant jumped out, और चींटी ने जम्प्ड यानी कूद गई, आउट यानी बाहर, और चींटी बाहर कूद गई। She looked up to the tree, she means वह या उसने, लुक्ड यानी देखा, up to the tree, tree के ऊपर क्या किया, देखा, उसने पेड़ की तरफ या पेड़ की ओर देखा। एंड मीन्स और, थैंक्ड धन्यवाद दिया, द डव कबूतर को उसने क्या किया, धन्यवाद दिया। नेक्स्ट पैराग्राफ है फ्रेंड, लेटर इट मीन्स बाद में, the same day, same day में होता है फ्रेंड्स उसी दिन, सेम यानी उसी, डे मीन्स दिन। A bird catcher, catcher means होता है फ्रेंड्स, बर्ड कैचर मीन्स होता है पक्षियों को पकड़ने वाला। नियर बाय यानी पास में, वॉज मतलब था, अबाउट मतलब बारे में, टू थ्रो, थ्रो यानी फेंकना, हिज नेट, नेट मीन्स जाल, ओवर द डव यानी कबूतर के ऊपर, होपिंग, होपिंग मीन्स उम्मीद, to trap, hoping to trap, trap means होता है फ्रेंड्स फंसने या फंसाने, इट। सो फ्रेंड्स इसका हम लोग देखते हैं थोड़ा थोड़ा करके। लेटर मतलब बाद में, द सेम डे यानी उसी दिन, A bird catcher nearby यानी पास में एक पक्षी पकड़ने वाला क्या किया, was about to throw his net over the dove, यानी पक्षी पकड़ने वाले ने क्या किया, कबूतर को फंसाने के लिए, <clears throat> कबूतर को ट्रैप यानी फंसाने के लिए अपना जाल उसके ऊपर क्या किया, फेंक, फेंकने ही वाला था। An ant saw him and guessed, guessed means होता है फ्रेंड्स अनुमान लगाना। What he was about to do, an ant मतलब उस चींटी ने, सॉ यानी देखा, हिम, हिम मीन्स उसे, चींटी ने उसे देखा, एंड मीन्स और, गेस्ड यानी अनुमान लगाया, what he was about to do कि यह क्या करने वाला था, अनुमान लगाया कि वह क्या करने वाला सॉरी है। The dove was resting and he had, had friends यहाँ पे यूज़ किया गया, यह हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस के लिए है। The Dove was resting, कबूतर आराम कर रहा था, एंड मिस और he had no idea about the bird catcher, उसे बर्ड, बर्ड कैचर मीन्स होता है पक्षियों को पकड़ने वाला, यानी जो पक्षी को पकड़ने के लिए आया था उसका उसे कोई आइडिया मीन्स जानकारी नहीं था उसके बारे में। And sorry an ant quickly bit him, तो आंट ने क्या किया, क्विकली यानी जल्दी से, bit him on a foot, उसके फुट यानी पैर में, बीट यानी काट लिया। उसने क्या किया, आंट ने उसके पैरों में काट लिया। Feeling the pain, feeling the pain means होता है फ्रेंड्स, उसने क्या किया, जब दर्द को महसूस किया, the bird catcher dropped his net, तो उसने बर्ड कैचर ने क्या किया, यानी पक्षी पकड़ने वाले ने क्या किया, ड्रॉप्ड यानी गिरा दिया, हिज नेट अपने जाल को वहीं गिरा दिया, and let out a light scream. Friends light means होता है हल्की और स्क्रीम मतलब होता है चीख, चीखना या चिल्लाना जैसे नहीं होता उसे कहते हैं। और उसने क्या किया, एक हल्की सी चीख निकाली। The Dove noticed it, तो डव ने क्या किया, उस, उसको उसकी ओर देखा, एंड क्विकली फ्लू अवे, और क्विकली मतलब जल्दी से, फ्लू मतलब उड़ गया, तो क्या हो जाएगा, वह जल्दी से उड़ गया। सो फ्रेंड्स इसका मॉरल है इफ़ यू डू गुड, यानी कि यदि आप अच्छा डू मिस करना, यदि आप अच्छा करते हैं, good will come to you, तो आपके पास अच्छा आएगा। वन गुड टर्न यानी कि हमारा जो हम एक अच्छा की तरफ जो मुड़ते हैं, एक अच्छा मोड़, डिजर्व अनदर, दूसरे का भी हकदार है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब हो जाएगा कि यदि हम किसी के साथ अच्छा करते हैं तो हमारे साथ भी अच्छा होगा, अर्थात हमें किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.